जनाब अगर आपका है बजट बड़ा कहने का मतलब अगर आप खोलना चाहते हैं होटल की साइट या हम कहें शौपिंग मॉल की साइट या कोई कमर्शल स्पेस कोई डिस्पेंसरी या नर्सिंग हो ये सारा का सारा जो लोकेशन है ये हर्याना में मानेसर, फरीदाबाद, बह अबल में हिस्तित है, HSIIDC ने ये उक्षन के माद्यम से वेरियस साइट्स जो की इंडस्ट्रियल एड स्टेट्स के अंदर आती है, ये निकाली है, आपको बता दे, इन सभी का जो ड्रॉफ की तारीक है, ये 9 नवंबर 2022 रखी गई है, लेकिन किस कीमत पे और क्या साइज ह तो आईए जानते हैं, तो जनाब सबसे पहले आपको बता दे, इसके लिए रेइस्टेशन की जो स्टार्ट डेट है, वो 1 अक्टूबर 2022 से शुरू हुई है, और इसमें EMD जो आपने जमा करनी है, उसकी लास्ट डेट, उसकी 28 अक्टूबर 2022 लगबग रात के 11 बजे 59 मिन सायट निकाली गई हैं, जो इंस्टिशनल भी है, खोटल कमर्शल भी है, कमर्शल स्पेस भी है, ग्रूप हाउसिंग भी है, शॉपिंग ओल भी है, डिस पैंसरिंग, नर्सिंग ओं भी है, तो कहने का मतलब, यह सारा का सारा का सबसे जादर टेन्टेटिव एरिया ल आगल दिखाई देता है और मैक्सिमाम सबसे बड़ा साइज इसमें होटल कमर्शियल का है वो लगबग 15,750 पर स्क्विर मीटर का साइज इन्होंने निकाला है अब बात करते हैं रिजर्फ प्राइस की वन बाई वन तो आपको बता दे जो मानेसर फेज वन सेक्टर टू में है कहने का मतलब इसकी एमडी की आपको कॉस्ट 25,6,641 रुपे इसकी जमा करनी है अब बात करते हैं मानेसर फेज वन सेक्टर फाइज जिसमें होटल या कमर्शियल जो की लगबग सबसे बड़ा साइज है 15,750 का इसका रिजर्फ प्राइस जो रखा है वो 71,750 रखा है अग लगबग 5 करोड 65,3,125 रुपे रखी गई है अगला बावल का जो फेज वन सेक्टर 3 की लोकेशन में कमर्शियल स्पेस लबग 3600 स्क्वेर मीटर का 16,650 इसकी रिजर्फ प्राइस पर स्क्वेर मीटर का रखा है आपको इसमें 29,097,000 एमडी कॉस्ट जमा करनी है बावल फ स्क्वेर मीटर का साइज है 16,660 का रिजर्फ प्राइस है पर स्क्वेर मीटर का इसमें आपको 16,66,000 रुपे एमडी कॉस्ट जमा करनी है अगर आप शॉपिंग मॉल या कमर्शियल स्पेस फरीदाबा सेक्टर 67 में लगाना चाहते हैं इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो प्राइस है 30,150 स्क्वेर मीटर पर स्क्वेर मीटर का रिजर्फ प्राइस है 64,10,644 रुपे आपको इसकी कॉस्ट एज एमडी जमा करनी है अब रही आखरी फाइनल बहातुरगर में दो लोकेशन एक सेक्टर 17 जिसमें डिस्पेंसरी नर्सिंग होम है और दूसरा सेक्टर तीन भी जिसमें कमर्शन स्पेस है तो अगर सेक्टर 17 की बात करें जिसमें डिस्पेंसरी या नर्सिंग होम है उसमें 4,050 रुपे 4,050 स्क्वेर मीटर का साइज है और अगर हम रिजर्फ प्राइस की बात करें 21,250 का इसका पर स्क्वेर मीटर का रिजर्फ प्राइस है ज सब्सक्राइब करें हजार स्क्राइब का साइज है इसका भी 23,800 के आसपास है और इसकी जो कीमत है आपको 11,90,000 आपको इसकी EMD कॉस्ट जमा करनी है आपको बता दे इन सब किसी भी साइट पे आपको participation के लिए आपको www.hsiidc.org.in पे जाना है या फिर आपको इनके option का जो portal है www.hsiidc.bids.in पे जाके पहले इसमें आपको अपना registration कराना है और उसके बाद जो as per formalities होती हैं सारे के सारे documents, mandatory documents आपको इसमें समय के साथ upload करने हैं अगर आपको फिर भी किसी भी तरीके का doubt लगता है तो आप इस दिये गए नंबर पे जो कि 0172-2590-481 से लेके 83 तक किसी भी नंबर पे अपना clarification इस पे पूछ सकते हैं ये हर्याना State Industrial and Infrastructure Development Corporation HSIIDC की ही जी हाँ उनका इस office का दिया गया नंबर है अभी फिलाल के लिए दीजिएगा मुझे इजाज़त वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले किसी भी तरीके का कमेंट करना ना भूले जो नए है मैं रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर ले क्योंकि हर तरीके की properties related investment इस चैनल के माध्यन से आपको मिलती रही है और मिलती रहेगी चलिए अभी फिलाल के लिए दीजिएगा इसाज़त मिलता हूँ एक खास नई अपदेशन के साथ गुडबाई धन्यवाद